राजा परिख्षित ने कलियुग से कहा तो क्यों मेरे राज में आ गया कलियुग ने कहा जिसे सतियुग आया चला गया त्रेता आया चला गया द्वापर का समय बितीत होने वाला है अब कलियुग का वास मेरा वास होगा राजा परिक्षित ने कहा मेरे राज में तुम्हारा प्रवेश ही नहीं होगा कलियुग मैं तुझे प्रवेश ही नहीं करने दूगा कलियुग दीन ही नहीं होकर के चर्णों पर गिर्पडा महाराज छमा करिये मेरा प्रवेश आप क्यों नहीं राज में होने देंगे राजा परिक्षित ने कहा कलीयुग तुम्हारे प्रवेश होने के बाद मेरे राज में चोरी टकैती बदमासी अत्याचारी दुराचारी तो कि अधर्मके पत पर चले इसलिए हे कलीयुग मैं तुझे अपनी राज में प्रवेश ही नहीं करने दूँगा कलियुग दीन ही नहों करके चरणों पर गिर पड़ा महाराज आप मेरे आउगुण तो देख रहे हो लेकिन मेरे जीवन में बहुत बड़ा गुण है गुण काउन सा है कलियुग ने हाद जोड़ करके के राजा परिछी से कहना प्रारम किया यत्फलम नास्तितपसा अनयोगेन समाधिना तत्फलम लबते सम्यक कलव ही के सब कीरतना जोफल सतियुग में द्वापर में त्रेता में हजारो हजार वर्स ध्यान दाना समाधि लगा करके लोग प्रात करते थे ना कलियुग में कहीं समाधि नहीं लगाना है घर परिवार छोड़के कहीं जंगल में जाकर के तप नहीं करना है क्या करना पड़ेगा केवल और केवल सजनों भगवान का भजन करिए भगवान के नाम पर किर्तन करिए हमारे आप के सब के जीवन का सारा फल वही मिलेगा जो सत्य युग में लोग तपस्या करके प्रात करते थे त्रेता में समाधी लगा के प्रात करते थे तो आपर युग में ध्यान धाना समाधी अस्टांग योग से जो फल प्राप्ट किया जाता था वही फल कल युग में केवल भगवान की भजन से मिल लाता है वोली भक्तवश्य भगवान की है मैं कहता हूँ कल युग में हमारा आपका जो जिन्म हुआ है यह है कि आपको घर परिवार छोड़ करके जंगल में जाकर के हजार वस्तर तप नहीं करना है समाधी नहीं लगाना है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार अस्टांग योग की साधना नहीं करनी है केवल घर में बैठे रहिए अपने घर ग्रेश्टी के सारे काम करते रहिए और मन से भज़ा भगवान का भज़द करते रहिए सब फल मिल जाएगा आप बताओ जह हम राम नाम नहीं जब सकते तो कल युग में कहीं तपस्या करने को कहा गया होता घर घर चोड़के क्या जाके हम दस वीस वर्स जंगल में तब कर पाते हैं सतकर्म का फल कलीग में मिलेगा लेकिन मन से अगर आप कोई पाप कर्म सोच लिए किसी को सजा देना है किसी को गाली देना है किसी को की गले काटना है किसी को धोखा देना है चोरी करना है मन में अगर पाप आ गया आपके तो पाप कर्म का फल कलियों में मन उसे को प्राप्त नहीं होता है याद रखना केवल सत कर्म का फल पूरे कर्म का फल मिलेगा अब पाप कर्म अगर मन में बिचार में आ गया तो उसके फल से हम आप सब कर्म फल से हम आप सब मुक्त रहेंगे बोले भक्तवक्षल भगबार नेंगी ये कलियों के दूसरी भिसेस्ता मन से किये के धर्म कर्म का फल मिलेगा पाप अन्याय धर्म का विचार मन में आ गया उसका फल कल्योग में मिलने वाला नहीं इतनी बड़ियां विशेष्था सुन करके राजा परिक्षित बड़े प्रभावित हो गए राजा परिक्षित ने कहा कल्योग जब ऐसी महिमा तुम्हारी है न तो मैं तुझे रहने के लिए कुछ अस्थान परदान कर गरा हूँ दिवतम पानम्स्थियाह सुना यत्रधरवा श्चतुरविधा राजा परिक्षित ने कहा कल्योग उसमें सबसे पहला अस्थान दिया दिवतम पानम्स्थियाह सुना यत्रधारमाश्चतरविराहा जहां पर लोग जुवा खेलते हों इन चार अस्थानों को ध्यान देके सुनें कि यहां पर कल्यूग निवास करता है जहां पर जुवा होगी सजनों याद रख लेना उसको खांदान का आज नहीं कलकल नहीं परसो बिना सोने वाला है याद रखना और सज बताएं अगर पांच पांडोर जुवा न खेले होते तो महाभारत जैसा युद्ध सजनों जंसार सागर मिनना होता महाभारत युद्ध का दियोतक अगर कुछ है न तो पांचों पांडों का जुवा खेलना क्यों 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 हम सब कितनी बड़ी हैं बेवस्ता में कितने सुद्ध विचार से जुवा खेलने लगे लेकिन जब जैसे कुछ समय बीतेगा न बेमानी आ जाएगी और फिर उस जुवे से परिवार का कभी कल्यान होने वाला नहीं है इसलिए जहां पर जुवा खेला जाता है जुवा बाजी होती है वहां पर कल्यू का वास होता है दियूतम पानम उसके बाद जहां लोग मदिरा पान करते हैं मदिरा का सेवन होता है वहां कल्यू का निवास होता है इसलिए मदिरा पान से बंचित रहिए मदिरा का त्या करिए जिसको लुखान नान में मदिरा का प्रवेस हो गया न पत्नी बिचारी अलग भी लगती है बेटे अलग रोते हैं समाज में कहीं जा करके जरू ठा करके जी नहीं सकते भरी समाज में कह नहीं सकते मेरी पिता का नाम ही है मैं उन पिता की संतान क्यों पिता जी मदिरा पान करते समाज में जहां देखो वहीं आपके बेटे का सम्मान नहीं होगा परिवार का सम्मान और आदर नहीं होगा दिवतम पानम श्त्रिया हसूना और जहां पर वैस्या वृत्ति होती याद रखना वैस्या वृत्ति की अस्थान पर सदयु कलियो गवास करता है, इसलिए वैस्या वृत्ति से हमको आपको सबको दूर रहना चाहिए और यहाँ पर हिंसा होती लोग मांस आधि भक्षन करते हैं जिस परिवार में मांस का भक्षन होता है अंडे-पंडे खाए जाते हैं याद रख ले न उस परिवार में कभी भगवान का नए कलिू का बास होता है सदय वी से हम को आप पिमग रहना चाहिए लेकिन आज गल के लोग रहे महाराज क्या किया जाया हमने कहा क्या हुआ पूरा परिवार सुद्व साका हा रिये लेकिन मेरा जो छोटा बेटा है न एक बार लेगे डाके हमारे जीवन को परिवार को भर्ष्ट किया जा रहा है हम उस देश के वासी हैं भारत वर्स की निवासी हैं जहां बराज के लगवक्त दो-चार-छेसो वर्स पहले पूरा भारत वर्स सुद्व साकाहारी जीवन दीता था और अन देशों में मांजाहार बख्षण किया जाता था लेकिन आज अमेरिका जैसे देशों में कहतें मांस खाने सरीर में ताकत आती है वह याँ हमारे गाओं में रहने वाला जो कुटचा होता है ना गाओं में पाले थे लोग कुटचा मांस भक्षण करता है और हम आप सब दवडा ले गाले किलोमीटर ने गांद की जीव निकाल के हापने लगेगा अगर मांस में इतना बल है तो गुत्ता मांस खा करके क्यों स्थक जाता है एक किलोमीटर दोड करके हमारे आप के हाँ ही पाले जाने वाला एक जानवर है जिसको हम आप सब सदयू देखते रहते घोड़ा घोड़ा सदयू सुद्ध साकाहरी भोजन करता वो घास खाता है याद रखना हो कभी मांस नहीं खाता लेकिं जितने लोग यहां बैटे बताओ अगर घोड़े को आपने हाँते हुए देखा हो कहीं कितना दोड़ा लग कितना चल भालो कहां से आप क्यान हो गया अरे हमारे आपकी सबकी नियत इतनी बरबाद हो गई हमाँ सब घर के जीवन को ऐसे दुस्तर ऐसा कठिन बना दिये आज सर उठा करके समाज में जीने का धिकार खोब बैटे हैं मांसाध भक्षणकर की लोग जानवर से भी कही गुजरे हमारे आपके दरवाजे पर जानवर पाली जाती ना भैंस लोग पालते भैंस की सेवा करते हैं दूद बेशते हैं दूद का सेवन करते हैं सज वताएं आपके दरवाजे पर कोई भैंस हो मेरी बात मान करके परिक्षण कर लेना कम से कम दस दिन से अपनी भैंस को खाने के लिए चारा मत देना बैचारी प्यास से और भूंक से तडप रही हो उसका प्राण निकलने वाला हो दस दिन से उसके सामने खाने के लिए हरी घांस या भोसादी जो भी भैंस को खिलाते हो न दिया गया हो लग रहा हो कि उसका प्राण निकल जाएगा और जब इसी स्थी आ जाए तो अपनी दर्वाजे पर पालने वाली उस भेंस के सामने ला करके मांस का तुकड़ा फेंग देना हमारे आप के दर्वाजे पर पलने वाली वो भेंस हो जानवर दस दिन से भोग और प्यास से तडपती रही होगी तडप जाएगी मर जाएगी प्राण का त्या कर देगी लेकिन मांस के तुकड़े पर सज्जनो अपनी जीवा नहीं लगा सकती मरना सविकार है उसको लेकिन भेंस दर्वाजे पर मांस नहीं खाती और हम सब मानो तनपा करके जानवर से भी गेगुजरे हो गए इसलिए जिस परिवार में जिस कुल खान नान में मांसाध धक्षन किये जाते हैं सज्जनो ये भागवत कता करती है वहाँ पर कलियुक का वास होता है कभी भगवान वास नहीं करते है